इतिहास के पन्नों को, खूनी पन्नों को आप खोलना चाहते हैं, हिंदोस्तान के वो पाप्लर परधान मंतरी, आपको अच्छे नहीं लगते तो ना सही, पहले पंजाब में बच गया, हम इनको मार देंगे, तो क्या ये पगड़ी, क्या चुप रहेगी, इतिहास आपके साम आप अंदोलन करिए, अगर आपके अंदोलन के अंदर, अगर हिंदोस्तान के वो पाप्लर परधान मंतरी, आपको अच्छे नहीं लगते तो ना सही, पर दुनिया उनको सलूट करती है, अमेरिका उनके लिए लाग कार पैट में जाता है, अर टेलिया का प्राइम हम इनको मार देंगे, तो क्या ये पगड़ी, क्या चुप रहेगी, मैं सवाल पूछना चाता हूँ, मेरे सब पूछो मैं कौन हूँ, मैं सरदारबाद में हूँ, मैं करता हम मेरा धर्म भारत महां, मैरी जास बंदे मातरम, हमारे गुरूं का देश है, हद दो गई यार, हम हुआरे परदान मंतरी जी को दंकी दी जा रही है, मारने की, इंद्रागादी को मार दिया गया, सरदार बयन सिंग को मार दिया गया, ची मिनस्टर को, कई इन्होंने मार दिये, मैं किसानों की बात नहीं कर रहा, पर अंदोलन के भीज में गुशच करके, जो खालस्तान के नारे लगाएं, देश को तोड़ने के नारे लगाएं, वो कभी बरदाश नहीं होंगे, हिंदोस्तान एक है, एक रहेगा, और किसानों की बाचित, अभी भी इनको करनी चाहिए, शब्वी जन्वरी को अंदोलन था, किसान निताओं के हाथ में अंदोलन था, ठीक है, दिली म इजाज़त दी गई, शब्वी जन्वरी का दिन सा, दुनिया के लोग, अंबैसिडर, दुनिया देख रही थी, दुश्मन देश पाकिस्तान देख रहा था, तो अंदोलन हाथ में रहा, मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, हाथ से निकल गया, अगर अब हाथ से निकला, नरिंदर मोदी की, आप से लडाई हो सकती है, आप से दुश्मनी हो सकती है, आप उसको बुरा कह सकते हो, पर हम जिस नरिंदर मोदी ने तीन सो सतर दारा हटाई, जिस नरिंदर मोदी ने राम जनव भूमी का निरमान किया, जिस नरिंदर मोदी ने विश्व गुरू की त आखरी दिन होगा जो लीडर है अंदोलनकारी वो बाचित करें पर क्या लाल किला में जो हुआ उसकी जिम्यदारी कौन लेगा क्या लाल किला में तरंगे जंडे का अपमान हुआ उसकी जिम्यदारी कौन लेगा क्या लाल किला के जो पुलिस वालों को रोदा गया पैरों की उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा क्या दिल्ली के अंदर दुबारा अगर ऐसी बात हो दिल्ली हिंदोस्तान की राज़दा नहीं है दुनिया के अंबैसेडर वहां रहते हैं दुनिया में क्या संदेश जाएगा आज दुनिया के अंदर क्या संदेश है कि हमारा देश विशव गुरु बनता जा रहा है तो संदेश क्या जाएगा यह जाएगा कि हमारा देश तो टूट रहा है हमारे देश देश में खालिस्तान की बाथ चल रही है यह मेरा सवाल है प्रठम रास्ट तेरा व्यजंब अमर रहेमा हम दिन चार रहे ना रहे अब मेरे से पूछो सजर नहीं मैं मेरा बाद में हूँ मेरा धर्म भारत महां मेरी जात्मन्दे मातरम यार मैं भारती हूँ मैं कोई सरदार हूँ तो को मैं हैसान नहीं कर रहा यहां बोल करके मेरा हक भारत है मेरा खून चौदा बार बंबो से इस भारत में गिरा है यह मेरा भारत है हदोगी यह भगत सिंग का भारत राजगुरू सुखदेव का भारत सरदार पटेल का भारत उसके लिए महां पंजाब का नहीं महां पहले भारती ये सब को फैसला करना है कि अंदोलन करते करते कहीं भारत मा को विशव गुरु की तरफ जो जा रहा है आचना आ जाए कनून तो पूरी दुनिया के लिए पूरे देश के लिए होता है ना एक स्ट करनाटका में अंदोलन है मेरा सवाल है क्या यूपी के अंदर अंदोलन है क्या राज्यस्तान के अंदर अंदोलन है क्या कैरला के अंदर अंदोलन है क्या कैल के बंगाल के अंदर अंदोलन है पूरे देश के अंदर कि ही कोने के अंदर क्या महरास्त्रा के अंदर अंदोलन है अंदोलन महरास्ता में भी हुआ था पर वो अपसमें ठीक हो गया सवाल सबसे बड़ा यह है अंदोलन करो अंदोलन करने का भारत देश एक अजाद लोक्तंतर मुल्क है अब करो पर पिछली बार जो अंदोलन में हुआ शबी जन्वरी को दिल्ली दहल गई क्या आप दिल्ली में आ करके इस सिख कौम की पगड़ी को कोई आप से हाथ से अगर कोई चीज निकल जाए जैसे शबी जन्वरी को निकली अंदोलन का जो आप कंट्रोल नहीं कर पाए हमने भी दिल्ली में बहुत रह लिए कि अगर हाथ से निकल गई तो क्या पहली जैसी दिल्ली बनेगी क्या हमारी पगड़ी के उपर दाख लगेगा यह पगड़ी गुरुओं ने कुर्बानियों से दी हमने यह जो दस पुर्पुर में आए बच गए अभी वीडियो दिखाता हूं ले जाए उसको साथ लगाए बच गए अब अगर आए तो अब बच नहीं पहोगे इन चीजों की ग्रंटी कौन देगा किसान अंदोलन अजादी है कोई भी अंदोलन एक अजादी है लोक तंतर मुल्क है पर वो हिंदोस्तान का परधान मंत्री जो राष्ट को विशफ गुरू बनाना चाहता है जो अतंकवाद को समाप्त किया है राम जन भूमी का निर्मान किया है कौली डोर करतारपूर साब पंजाब का आज तक कोई खुलवा नहीं पाया एक तरफ पुल्वामा की जंग की त्य प्यारी और दूसरी तरफ गुरू नानक देव जी महराज का शुब दिन उसने कहा मोधी जंदा रहे या ना रहे यह कॉलीडर खुलेगा त्षिक इतिहास के लिए गुरू नानक देव जी का खुला तो तो नरिंदर मोधी जी का सिर्थ जुका ही रहता है कि हिंदुस्तान हिंदुस्तान को दुनिया में बदनाम न करें वदेशी शक्तियां पाकिस्तान कैनेडा अच्चाइना हिंदुस्तान को कमजोड करने की कोशिश कर रहा और कैनेडा के अंदर जिस तरीके से खालस्तान के नारे लगते हैं जिस तरीके से अक्षर दाम मंदर पे हमले होते हैं जिस तरीके से हिंदू, मुसल्मान, सिख इसाईयों के तरंगे जंडे को फुटमाल बना के पैरों में रोदा जाता है उस वक्त मेरे भाईयों की, सरदार भाईयों की आवाज क्यों नहीं उठती इस देश सब का है ये हिंदू का है मुसलमान का है सिक का इसाई का है क्या किसान लीडर ये गरंटी लेंगे जिन लोगों ने चंबू बाडर के उपर ये धमकी दी है मैं वीडियो दिखाता हूं वीडियो भी सुनाता हूं कि पहले तो निरंदर मोदी बच गए पंजाब में अब बच नहीं पाएंगे ये क्या इतिहास दुनाना चाहते हैं क्या पंजाब के बार सिख नहीं है मैं पूछना चाहता हूं क्या हर सिख समाज को सनमान नहीं मिलता है पंजाब से जारा सनमान मिलता है हर व्यक्ति कहता सिख समाज वो है जिसके कारण आज हिंदुस्तान ए झाल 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 झाल